देखिए फाइनली डे वन के Dunki का ऑफिशियल कलेक्शन मेकर्स की तरफ से रिवील कर दिया गया है। सुबह से ही सब वेट कर रहे थे आखिर फिल्म ने कलेक्शन किया कितना, और देखेंगे तो ओवरसीज मार्केट में भी फिल्म ने धमाल मचाया और वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पे फिल्म का जो डे वन का टोटल ग्रॉस कलेक्शन रहा है वो रहा है 58 crore rupees. India net collection film का लगभग 32 करोड़ के आसपास रहा है। इंडिया ग्रॉस कलेक्शन फिल्म का रहा है 37 करोड़ 70 लाख रुपीस और बाकी जो कलेक्शन है 20-21 करोड़ रुपए वो फिल्म ने ओवरसीज मार्केट से कमाया। तो कहीं ना कहीं एक शानदार शुरुआत हासिल की। और आप देखेंगे तो पेंडेमिक के बाद जितनी भी नॉन एक्शन फिल्में रिलीज हुई हैं उनमें सबसे ज्यादा कलेक्शन सिर्फ किसी का भाई किसी की जान या फिर शायद तू झूठी मैं मक्कार फिल्म का है। ये दोनों ही फिल्में थी बस जिन्होंने अच्छा खासा 15 करोड़ के आसपास कलेक्शन किया था और इनसे डबल कलेक्शन फिल्म ने किया है Dunki ने। तो इससे आप समझ सकते हैं, डिफरेंस समझ सकते हैं कि नॉन एक्शन फिल्में हमारी बॉलीवुड की कितना परफॉर्म करती हैं बॉक्स ऑफिस पे और उस हिसाब से Dunki ने क्या कलेक्शन हासिल किया है। और उसके अलावा लाल सिंह चड्ढा तो 11 करोड़ पे ही थी। तो ये दो तीन फिल्में, तीन चार फिल्में हैं नॉन एक्शन फिल्में, ये 11 12 15 करोड़ बस इतना ही कमा पाई थी। लेकिन यहाँ पे Shahrukh Khan ने अपने आप को एक्शन फिल्मों में, मासी फिल्मों में और क्लासी फिल्मों में, तीनों ही फिल्मों में साबित किया है। सबसे पहले देखिए पठान आई, एक्शन से भरपूर फिल्म, क्या किया फिल्म ने, सारे रिकॉर्ड्स तहस नहस कर दिए। मतलब जो जो थिएटर बंद हो चुके थे वो भी वापस रिवाइव हो गए थे और फिल्म ने पहले ही दिन 55 करोड़ का सिर्फ इंडिया नेट कलेक्शन हासिल किया। वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पे 100 करोड़ रुपए का कलेक्शन किया और लगातार 5 दिनों तक 100-100 करोड़ रुपए फिल्म ने वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पे कमाए थे। उसके बाद क्या हुआ, जवान लेके आया Shahrukh Khan, मासी फिल्म, बड़ा मास मास चाहिए था लोगों को, मासी सिनेमा। Shahrukh Khan ने कहा लो मास फिल्म देख लो अब, तो वो जवान लेकर आए। जवान ने क्या किया, पहले दिन 65 करोड़, वो तो बल्कि सिंगल डे पे 80-80 तक गई। तो इस तरीके का रिस्पॉन्स मिला था जवान को। और अब लेकर आए हैं सोशल ड्रामा फिल्म, और उसमें भी आप देखेंगे तो जितनी भी सोशल ड्रामा या नॉन एक्शन फिल्में आप उठा लेंगे तो सबसे ज्यादा कलेक्शन हो चुका है Dunki का। तो Dunki धमाल मचा रही है, अपना डंका बजा रही है। सेकंड डे भी फिल्म ने काफी अच्छा होल्ड बना के रखा हुआ है और ये रफ्तार अब बढ़ती चली जाएगी। आपने फिल्म देखी या नहीं और कैसी लगी आपको कमेंट करके बताएं।